आज की इस वीडियो में आपको मैं दिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपने Mobile phone से ही बिल्कुल एक कंफर्म तत्काल की टिकट को book कर सकते हो। पूरा प्रोसेस लाइव करके दिखाऊंगा, लेकिन उस लाइव प्रोसेस पे बढ़ने से पहले आपको कुछ तीन चार सेटिंग्स को करना पड़ेगा। उसके बाद हम लोग लाइव प्रोसेस को समझेंगे, क्योंकि बुकिंग के टाइम पे जो एप्लीकेशन होता है वो थोड़ा सा स्लो हो जाता है और एक साथ बहुत सारे लोग बुकिंग करने बैठते हैं और सीटें जो होती हैं वो बहुत कम होती हैं। तो अगर आप बिल्कुल स्मार्ट तरीके से बुकिंग नहीं करेंगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ वेटिंग वाली ही टिकट मिलेगी और रेलवे का आप सिर्फ कैंसिलेशन चार्जेस पे करेंगे। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप बिल्कुल स्मार्ट तरीके से अपनी एक बिल्कुल कंफर्म तत्काल की टिकट को book कर पाएंगे। आइए चलिए शुरू करते हैं। तो एक कंफर्म तत्काल की टिकट को book करने के लिए आपकी जो भी बुकिंग की टाइमिंग होती है, जैसे स्लीपर की टाइमिंग सुबह में 11 बजे होती है और एसी की जो टाइमिंग होती है सुबह 10 बजे होती है। तो इन टाइमिंग से लगभग आधे घंटे पहले आपको कुछ बेसिक सेटिंग्स को करना है। सबसे पहले सेटिंग आपको क्या करनी है, अपने irctc के एप्लीकेशन में चले जाना। वहाँ पे नीचे जो मोर वाला ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, सिंपली आप इस पर एक बार क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको सबसे नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन। और यही काम अगर आप किसी भी एप्पल के स्मार्टफोन में करेंगे तो वहाँ पे आपको फेस आईडी ऑथेंटिकेशन करके देखने को मिलेगा। तो आपको बेसिकली इस ऑप्शन को इनेबल कर देना है। इससे जैसे आप अपने irctc के एप्लीकेशन में लॉगिन होंगे तो आपको वहाँ पे पिन वगैरह इंटर नहीं करना पड़ेगा। सिंपली आप अपने फिंगरप्रिंट या फिर अगर आप एप्पल की डिवाइस में करेंगे तो फेस आईडी से ही आप लॉगिन हो जाएंगे। तो लॉगिन होने में आपका जो समय है यहाँ पे थोड़ा सा बच जाएगा। और एक चीज़ मैं यहीं पे क्लियर करना चाहूँगा, जो भी आपकी टिकट की book करने की टाइमिंग है उससे आपको पहले ही आके नहीं एप्लीकेशन में घुस जाना है। बहुत सारे लोग क्या दिमाग लगा देंगे कि यहाँ पे इतना सारा चीज़ करने का क्या जरूरत है, मैं 10 मिनट पहले ही लॉगिन कर लूँगा तो मेरा लॉगिन का टाइमिंग बच जाएगा। तो आपको ये चीज़ नहीं करनी है। आपकी जो भी टाइमिंग है सिर्फ उससे आपको एक मिनट पहले अपने irctc के एप्लीकेशन में लॉगिन करना है। वो चीज़ मैं आपको आगे प्रोसेस में दिखाऊंगा। अब यहीं पे आपको जो दूसरी सेटिंग क्या करनी है, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग वाले ऑप्शन में चले जाना है। और सेटिंग वाले ऑप्शन में जैसे आप जाएंगे, आप थोड़ा सा स्वाइप डाउन करके नीचे आएंगे तो वहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स या ऐप्स करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सबके फ़ोन में थोड़ा अलग होता है। यहाँ पे आप देखिएगा आपको कहीं ना कहीं मैनेज ऐप्स या फिर डिवाइस ऐप्स करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आप उस पर एक बार क्लिक करिएगा तो आपके डिवाइस में जितने भी ऐप्स होंगे ना वो निकल करके आ जाएंगे। आपको इसी में जाके सर्च कर लेना है या फिर ऊपर में सर्च कर लेना है, फिर स्वाइप डाउन करके नीचे सर्च करिएगा, आपको irctc रेल कनेक्ट वाला एप्लीकेशन जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा। सिंपली आप इस पर एक बार क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद नीचे का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा स्टोरेज का। और स्टोरेज में जाके आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन नीचे में देखने को मिलेंगे। आपको यहाँ पे जो लिखा है क्लियर कैश, आपको इसी पे एक बार क्लिक कर देना है। बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, आपको सिर्फ क्लियर कैश पे ही क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लियर कैश पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे देख लीजिए ऊपर में यहाँ पे जो 2.24 MB करके एक डेटा लिखा हुआ है, ये तुरंत से यहाँ पे जीरो हो जाएगा। अब बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि इसको करने से कुछ डिलीट तो नहीं होगा, तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है, कोई भी चीज़ यहाँ पे डिलीट नहीं होगी। जो हमारा irctc का एप्लीकेशन होता है ना, कुछ टेम्पोररी फाइल्स को स्टोर कर लेता है, जैसे यहाँ पे एडवर्टाइजिंग वगैरह दिखाया जाता है या फिर हम लोग के कुछ यहाँ पे बेसिक डेटा जो है उसको टेम्परेरी फाइल बना के स्टोर किया हुआ रहता है। इससे जो एप्लीकेशन है थोड़ा स्लो हो जाता है। तो एप्लीकेशन को फास्ट करने के लिए आपको क्लियर कैश कर देना है, इससे आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा, परेशान मत होइएगा।
अभी पढ़ते हैं अपनी तीसरी सेटिंग के ऊपर में। तो तीसरी सेटिंग जो आपको करनी है, आपको चले आना है अपने irctc के एप्लीकेशन में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, जिस प्रोसेस से मैं स्टेप बता रहा हूं आपको इसी स्टेप से करना है। ऐसा नहीं कि आप मैंने जो पहली चीज़ बताई उसको लास्ट में करिएगा, इस चीज़ को पहले कर लीजिएगा, तो ऐसा मत करिएगा। जैसे स्टेप मैं बता रहा हूँ आप ऐसे ही फॉलो करिएगा। तो तीसरे स्टेप में आपको क्या करना है, अपने irctc के एप्लीकेशन में चले आना है। और एप्लीकेशन में आने के बाद आपको जहाँ से लेके जहाँ तक जाना है उस स्टेशन को आपको पहले ही वहाँ पे सर्च कर लेना है। उसके बाद में कोटा में आपको तत्काल सेलेक्ट कर लेना है और जर्नी डेट को एक बार सेलेक्ट कर लेना है। ये सारी चीज़ों को आपको सेलेक्ट करने के बाद आप चाहें तो क्लास पहले से सेलेक्ट कर लेंगे तो और बेटर होगा। तो यहाँ पे इन सारी चीज़ों को जैसे आप सेलेक्ट कर लेते हैं, सिंपली एक बार सर्च कर दीजिए। इससे होगा ये कि जब आप अपने एप्लीकेशन में लॉगिन करेंगे तो आपको ये सारी चीज़ें पहले से फिल की हुई मिल जाएंगी और पहले से फिल की हुई मिलने पे आपका जो समय है वो काफ़ी ज़्यादा बच जाएगा, क्योंकि उस टाइम पे जो टाइम होता है ना वो बहुत कीमती होता है। तो ये तीसरी चीज़ आपको यहाँ पे कर लेनी है। अब बढ़ते हैं अपने चौथे पॉइंट की तरफ में। तो हमारी जो चौथी सेटिंग है ये पेमेंट से रिलेटेड है। आपको क्या करना है, जिस भी यूपीआई ऐप से आप पेमेंट करने वाले हो, जैसे आप फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, जिससे भी आपको पेमेंट करना होगा उसको एक बार ओपन करके और सिंपली मिनिमाइज कर देना है। इससे होगा ये कि जब भी आप वहाँ पे पेमेंट करने जाएंगे तो एप्लीकेशन जो है इंस्टेंट ओपन हो जाएगा, तो आपका एक एक सेकेंड वहाँ पे बच जाएगा। और इसके साथ ही आपको अपनी यूपीआई आईडी या फिर यूपीआई नंबर पहले से ही कॉपी करके रख लेना है, ताकि वहाँ पे पेमेंट के टाइम पे सिंपली आप पेस्ट करेंगे और जो रिक्वेस्ट है यूपीआई के एप्लीकेशन पे चली जाएगी। बहुत सारे लोग क्या करते हैं उसी टाइम लिखने लगेंगे, तो लिखने में काफ़ी ज़्यादा टाइम निकल जाता है। और पाँचवीं और सबसे लास्ट चीज़ जो आपको नहीं करनी है, अगर आपको सिर्फ एक या दो लोगों की टिकट को बुक करना है तो वहाँ पे मास्टर लिस्ट आप मत बनाइएगा, क्योंकि मास्टर लिस्ट को ना वहाँ पे फेच होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम निकल जाता है। तो अगर आपको चार लोगों की टिकट बुक करनी है तो ही मास्टर लिस्ट बनाइए, अगर एक या दो लोगों की टिकट बुक करनी है तो मास्टर लिस्ट मत बनाइए। मास्टर लिस्ट में होता है कि पैसेंजर पहले से ऐड हो जाते हैं तो जो डिटेल्स होती हैं ऑटोमेटिकली फिल हो जाती हैं, लेकिन इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम निकल जाता है। तो अगर एक दो लोग की टिकट आप कर रहे हो तो इसको यहाँ पे मत क्रिएट करिएगा। आइए हम लोग बढ़ते हैं प्रोसेस की तरफ में। तो मैं जो टिकट बुक करने वाला हूँ यहाँ पे प्रयागराज से लेकर लखनऊ तक की बुक करने वाला हूँ और हम लोग स्लीपर की टिकट बुक करके देखेंगे। बहुत सारे लोग मुझसे बोल रहे थे कि एसी की टिकट बहुत जल्दी बुक हो जाती है, आराम से आप स्लीपर की करके दिखाइए। तो मैं यहाँ पे स्लीपर की टिकट आपको बुक करके दिखाने वाला हूँ। तो फिलहाल हम लोग आ चुके अपने Mobile फ़ोन की स्क्रीन पे और आपको क्या करना है, आपकी जो भी बुकिंग की टाइमिंग होगी सिर्फ उससे एक मिनट आपको पहले लॉगिन करना है। बहुत ज़्यादा पहले मत आइएगा, नहीं तो आप लॉग आउट हो जाएंगे। तो मैं यहाँ पे फिलहाल स्लीपर की टिकट बुक करने वाला हूँ। तो स्लीपर की टाइमिंग जो होती है सुबह ग्यारह बजे होती है, तो हम लोग दस बज के उनसठ मिनट पर यहाँ पे लॉगिन कर रहे हैं। आप ऊपर टाइमिंग को भी देख लीजिएगा। तो सिंपली लॉगिन होने के बाद आपको आपकी सारी डिटेल अगर आपने पहले से सर्च की होंगी जैसे मैंने बताया था, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पहले से लिखी हुई मिल जाएंगी। सिंपली एक बार वेरीफाई हो लीजिएगा कि आपका स्टेशन और कोटा में तत्काल लिखा है फिर नहीं, या फिर अपनी क्लास वगैरह को देख लीजिएगा और जर्नी डेट को मेक श्योर करके देख लीजिएगा।
ये सारी चीज़ें सही होंगी। सिंपली आपको सर्च ट्रेन पे एक बार क्लिक कर देना है। तो जैसे आप सर्च करेंगे आप इस नए पेज पे यहाँ पे पहुँचेंगे और यहाँ पे आपको क्या करना है, जिस भी ट्रेन में आपको बुकिंग करना है उसकी जो भी क्लास है उस पर सिंपली एक बार आपको टैप कर देना है। और बहुत परेशान होने की जरूरत नहीं है क्योंकि अभी ग्यारह नहीं बजा है, हम लोग को ग्यारह बजे से बुकिंग करनी है। तो सिंपली आपको स्लीपर पे टैप कर देना है। मैं स्लीपर क्यों कर रहा हूँ, अगर आपको एसी करना होगा तो आप उस पर टैप करिएगा। टैप करने के बाद आप यहाँ देखेंगे जितनी भी सीटें अवेलेबल होंगी यहाँ पे निकल करके आ जाएंगे। लेकिन अभी हमारे जो टाइमिंग है वो नहीं हुआ है, तो हमको एप्लीकेशन में कुछ ना कुछ यहाँ पे करते रहना चाहिए। आप स्वाइप डाउन स्वाइप अप कुछ ना कुछ करते रहिएगा, नहीं तो आप यहाँ पे लॉग आउट हो जाएंगे। और हम लोग को बस सिंपली वेट करना है कि कब ग्यारह बजे। तो अब यहाँ पे देख लीजिए हमारा जो ग्यारह है वो बज चुका है। सिंपली नीचे आपको क्लिक करना है पैसेंजर डिटेल्स पे। जैसे पैसेंजर डिटेल पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा फैचिंग स्टेशन होगा और उसके बाद आप पहुँच जाएंगे नए पेज पे। यहाँ पे सिंपली ओके करिएगा और ओके करने के बाद यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करके अपनी पैसेंजर की जो डिटेल आपको फिल करना है बिल्कुल आराम से करिएगा, कोई भी हड़बड़ी की बात यहाँ पे नहीं है। और पैसेंजर डिटेल को आपको फिल करने के बाद इस ऑप्शन को मेक श्योर करके लगा लीजिएगा कंसीडर फॉर auto upgradation. इससे होगा ये कि अगर सेम क्लास में जगह नहीं होगी तो आपको उसी पैसे में हायर क्लास में पहुंचा दिया जाएगा। इस पर मेरी डिटेल वीडियो है, नीचे कमेंट सेक्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल इन सारे प्रोसेस को आगे बढ़ाते हुए जब आप जैसे नीचे आएंगे यहाँ पे आपको यूपीआई वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है और अगर आपको ट्रैवल इंश्योरेंस चाहिए तो आप ले सकते हैं, नहीं चाहिए तो ना भी ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत की बात नहीं है। और उसके बाद आपको रिव्यू जर्नी डिटेल्स पे एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी टिकट की पूरी डिटेल निकल करके आ जाएगी, आप किनका टिकट बुक कर रहे हैं किनका नहीं कर रहे हैं। बहुत यहाँ पे ज़्यादा टाइम मत लगेगा, कभी इत्मीनान से पढ़ लीजिएगा। तुरंत से आपको नीचे क्लिक कर देना है, यहाँ पे जहाँ पे कैप्चा लिखा है कैप्चा तुरंत से आपको इंटर करके और नीचे प्रोसीड टू पे कर देना है। कोई भी आप गलती करते हैं तो आपकी टिकट बुक नहीं हो पाएगी क्योंकि सभी लोग इसी प्रोसेस से बुक करेंगे और एप्लीकेशन आपके लिए स्लो चलेगा तो सबके लिए स्लो चलेगा। तो कहीं भी अगर प्रोसेसिंग होगी तो वहाँ पे परेशान नहीं होना, सिंपली आपको जो भी स्टेप्स हैं आप उसको फॉलो करते जाइए। जैसे आप प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे यहाँ पे एक बहुत बड़ा चार्ट निकल करके आ जाएगा, इसको भी पढ़ने मत लगेगा, सिंपली आपको यस कर देना है। जैसे आप यस करेंगे आपको भीम यूपीआई वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है और पहले ऑप्शन में ही आपको पेटीएम वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पे यूपीआई ऐप से पेमेंट करना है, पहले ऑप्शन को सेलेक्ट करिएगा। और पहले ऑप्शन के बाद आपको मैंने बताया था कि आपको अपने यूपीआई आईडी या फिर यूपीआई नंबर को पहले से कॉपी करके रख लेना है। सिंपली यहाँ पे बॉक्स में क्लिक करके आप पेस्ट करिएगा और सामने जो आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा वेरीफाई का, सिंपली वेरीफाई करके नीचे प्रोसीड पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड करेंगे आपको यहाँ पे टाइमिंग यहाँ पे लिखने लगेगा कि आपको अपना जो पेमेंट है फटाक से कंप्लीट करना है। इसके बाद आपको तुरंत से स्विच होना है अपने पेमेंट वाले एप्लीकेशन पे। तो फिलहाल हम लोग फ़ोनपे से पेमेंट करने वाले हैं, तो यहाँ पे आपके फ़ोन में सिंपली जैसे फ़ोन पे आप ओपन करेंगे रिक्वेस्ट निकल करके आ जाएगी। अगर नहीं दिखती है बाई चांस तो आपके ऊपर में यहाँ पे जो नोटिफिकेशन बार है जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको irctc application की तरफ से यहाँ पे देख लीजिए चार सौ समथिंग का जो अमाउंट है उसकी पेमेंट की रिक्वेस्ट यहाँ पे आ चुकी है। सिंपली इस पर आपको टैप करके जैसे आप जनरल पेमेंट करते हैं यूपीआई वाला, सिंपली अपने यूपीआई आईडी इंटर करके आपको पेमेंट कर देना है। और इसके बाद तुरंत से आपको चले जाना है अपने irctc रेल कनेक्ट वाले एप्लीकेशन पे। यहाँ पे आप देख लीजिए हमारे यहाँ पे प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुका है और इस थोड़ा सा आपको यहाँ पे वेट करना है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अगर दस सेकंड सुपर टाइम जाता है तुरंत से कट कर देते हैं, तो आपको कट नहीं करना है, थोड़ा सा आपको वेट करना है। और आप देख लीजिए आपके सामने यहाँ पे एक कंफर्म tatkal ticket बुक हो चुकी है।
कोच और सीट नंबर सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल मिल चुकी हैं। कोई भी टिकट यहाँ पे वेटिंग में नहीं गया है और मेरे बैंक से भी यहाँ पे पैसा कट चुका है। तो यही था बिल्कुल सही तरीका एक हंड्रेड परसेंट कन्फर्म तत्काल की टिकट को बुक करने का। कहीं भी प्रोसेसिंग होती है तो आपको वहाँ पे एप्लीकेशन को स्विच वगैरह नहीं करना है, सिंपली वेट करिए, क्योंकि एप्लीकेशन आपके लिए नहीं स्लो है, पूरी जनता के लिए स्लो है। तो बस आपको कोई भी मिस्टेक वगैरह नहीं करनी है, कैप्चा वगैरह आराम से इंटर करिएगा। बहुत सारे लोग हड़बड़ी में गलत इंटर कर देते हैं, तो जब वो दोबारा इंटर करेंगे तो पाँच से दस सेकंड निकल जाता है। तो कुछ इन्हीं प्रोसेस की वजह से आपकी तत्काल की टिकट बुक नहीं हो पाती है। बाकी आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।